दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं Jays the news. Bollywood actor salman khan के खिलाफ में अभी अभी कोर्ट की तरफ से एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। कोर्ट की तरफ से एक बार फिर से salman khan को एक बहुत ही बड़ा झटका दिया गया है। रमजान ईद की पूर्व संध्या पर bollywood mega star salman khan को एक कानूनी नोटिस के साथ में जोरदार थप्पड़ मारा गया है। उनके पड़ोसी केतन आर कक्कड़ के द्वारा, जो कि एक एनआरआई हैं, उनके द्वारा इनके खिलाफ दो सौ पंचानवे करोड़ रुपए का एक लीगल नोटिस भेजा गया है गया है मानहानि का एक लीगल नोटिस इनके खिलाफ में भेजा गया है। सूत्रों के अनुसार जैसा कि अपडेट आ रही है उसमें बताया जा रहा है कि कक्कड़ ने अभिनेता के टीम डीएसके लीगल के माध्यम से नोटिस भेजा है, जो कि देश की शीर्ष कानून फर्मों फर्मों में से एक है, जिसके अनुपालन के लिए एक सप्ताह का समय, एक हफ्ते का समय दिया गया था। लेकिन अभी जैसा कि कक्कड़ के द्वारा अपडेट दी गई उसमें बताया गया एक सप्ताह से अधिक समय हो गया है, लेकिन उनकी ओर से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है। माननीय अदालत के फैसले के अनुसार हम इस मामले को उसके तार्किक अंत तक आगे बढ़ाएंगे और salman khan के द्वारा अगर हमारे ऊपर कितना भी प्रेशर बनाए, लेकिन हम इस इनके खिलाफ नहीं झुकेंगे और इनके खिलाफ में हम आज नहीं तो कल कार्रवाई करा के ही मानेंगे। ये सीधे सीधे बोला गया है, कक्कड़ के द्वारा ये स्टेटमेंट दिया गया है। साथ में उन्होंने एक लीगल नोटिस भेज दिया है दो सौ पंचानवे करोड़ रुपए का। उनके द्वारा ये भी बोला गया है कि ये salman khan के लिए दो सौ पंचानवे करोड़ रुपए कुछ भी नहीं है, लेकिन हमारे लिए ये बहुत ही ज़्यादा वैल्यू रखता है और हम जो है इनके खिलाफ में कार्रवाई करवा के ही मानेंगे, चाहे जो, जो हो जाए। आपको बता दूं कि इनके फार्म हाउस के बगल में, salman khan के फार्म हाउस के बगल में इनकी कुछ ज़मीन थी जिस पे ज़बरदस्ती कब्जा करने की कोशिश की जा रही थी salman khan की तरफ से। मतलब कि salman khan उस पर जो है इनको जाने नहीं दे रहे थे, वहां पर इनको जाने से रोक रहे थे। इसी को लेकर इन्होंने जो है salman khan के खिलाफ में कोर्ट में भी याचिका दाखिल की है और साथ में ही इन्होंने salman khan के ऊपर कई बड़े आरोप भी लगाए हैं। अब इसी को लेकर इन्होंने दो सौ पचानवे करोड़ रुपए का एक मानहानि का केस भी इनके खिलाफ दर्ज कराया और इनके खिलाफ में एक नोटिस भी भेज दी है। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।